देखे मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूँ कि प्रिजेश पाठक जी की जो राजनीती है न वो बहुत आसान नहीं रही है जिन्दगी में संघर्स किया, छात्र जीवन से आपने राजनीती की शुरुवात की लखनव विश्विद्याले में इन्होंने कई चुनाओ जीते, उसके बाद छात्र जीवन की राजनीती से संघर्स करके उन्होंने समाज में देश में दुनिया में अपना एक मुकाम बनाया जिन्दगी कभी भी आसान नहीं होती है, हर दिन आपको चुनाओतियों से लड़ना पड़ता है और चुनाओतियों से लड़ते हुए अपने आपको प्रूब करना पड़ता है और जो व्यक्ति प्रूब कर लेता है वही सितारा बनता है और देश में सूरज की तरह चमकता है मैं समझता हूं प्रिजेश पाठेक जी उनी लोगों में से एक हैं जिनके मन में लोगों के लिए हमेशा एक पीड़ा एक दया और कुछ करने का जजबा होता है और हमने हमेशा देखा कि कभी रात को एक बजे भी फोन करिए मैं आपको एक छोटा सा उधालन बताना चाहता हूं कोवीड के समय में एक हमारे जानने वाले की तबियत बहुत जादा खराब होगी ठीक है साब मैंने जो है तीन लोगों को फोन लगाया तो उसमें से सिर्फ एक व्यक्ति का फोन उठा और वो थे श्रीव डिजेश पाठक जी तो मेरा एक कहने का आशा यह है कि इनके मन में जो लोगों के लिए दया है जो प्रेम है वो बहुत रेयर होता है प्रिस सारे लोग ताली बजाईए सारे लोग यह कोई साधारण बात नहीं है कटिन परिस्तिते यो आपके साथ हो उसका साथ कभी जीवन में नहीं चोड़ना चाहिए यह हमेशा याद रखे क्योंकि वही हो व्यक्ति होता है जो आपकी जिंदगी को बचाने का काम करता है आपको आगे बढ़ाने का काम करता है तो हम लोग अपने सेशन की शुरुआत करेंगे सर इसमें हम लोग जो है आपसे कुछ बातचीत भी करते रहेंगे बीच बीच में डॉक्टरों को सम्मानित भी करत आएंगे मैं शुबंगो जी को धन्यवाद देऊंगा कि यह इतने मुरादाबाद से चलके आए हैं हमारे बीच में बंसल जी है हमारे बीच में डॉक्ट साव है हमारे बीच में स्लोक सिंग जी है बहुत सारे डॉक्टर्स है जो सबका परिच्छे हम देरे-देरे करेंगे औ उसकी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही अभी आप कली अयुद्या सो क्या है हम लोग पिछली दिनों बात चीद कर रहे थे तो यह हो रहा था कि अधिया में हम लोग जो स्वास्त की चुनौतियां हैं उसको किस तरीके से टेकल करेंगे किस तरीके से देखेंगे क्योंकि कि दुनिया भर की लोग उहां पे आ रहे हैं अध्या में बड़ी संख्या में सध्धाल आ रहे हैं जी बाइस जन्वरी को मानी पधानमंत्री जी जब लोकारपण करेंगे जी उससे पहले और उसके बाद तक कि तो हमने कल अध्या में श्रास्विवाग के सभी अधिकारियों के साथ जी समन्दित सभी जन्पदों के अधिकारियों के साथ बैट करके पूरी बिंदुवार समिच्छा किये हैं और वहां सभी उच्छी स्रिणी की चिकिस्सा व्यवस्था उपलब्दों इस बात की व्यवस्था करके और उनको हमने निर्देश भी दिये हैं जैसे की टर्सरी केर में मालीजे किसी को हार्ट अटेक आ जाए तो अध्या में ही उसको हम प्रात्मिक चिकिस्सा के साथ साथ उनको हमारे पास करने का और जी हम या इसके लिए पास अभी मेडिकल का लेज्ग में 200 बेट से उपलब्ध हैं, जिस्टिक हास्पिटल में हमारे पास पर्याप संख्या में बेट से उपलब्ध हैं,